आपको बात करें लोग भार्दी के तरफ से इलाइसी अच्छेता में जो की कमपणियां लाइन है और खास करके विहार के अर्वल जिला जो की सबसे पिछने जिला में भी आती है और खास करके यहां बच्छो को के माधियम से लोगों को जागरुत किया जा रहा है जैसे घर की समान हो मोटर हो पंके हो इत्यादी चीजों बेकाम करने के लिए इन बच्ची और बच्चीओं को खास करके प्रसिचन दिया जा रहा है यहां लगभग बहुत दूरी चल चुका है सिच्छा लेकिन उसे फिर से जगाया जा रहा है और लोगों तक पहुचाया जा रहा है थाकि बच्चे सिच्छित बने और एक अलग मुकाम हासिल करें ऐसे में हमारे साथ मुलकात भी हुआ है सांतिनु सर का जिनों ने अच्छी चो के लिए अपने सुना रहा और सरान किया है सर इसके बारे में क्या कह मेरा नाम शर्या कुमारी है, मैं भी आरे आटेशा है करने की वह पूरा हो गई और मैं इस तीज को धन्य वाद करते हैं यहां पर काम करती है को कितना चली बहुत सुक्रिया है है पहलेस्ट कि लुट पार्चे की बात की जा रहे है यहां पेसर शीज की बात की जा रहे हैं अपने सुना बच्चों को कि इस तरीकार बच्चों किसे उन्हीं महिने की कड़ी महिनम से उन्हें जॉब भी मिल गई और फिलहाल वो लोग अपने जॉब पे लगे हुए है फिलहाल आप देख रहे थे सटीबिकेट उनको विद्रन किया गया है जॉब प्लेस्वेंट भी हो चुकी है शांतनु सर के द्वारा उन्होंने बताया कि कई राज्यों में हमारा यह प्रोग्राम चल रहा है एलाइस की एचे फिल्म जो की लोग भारती के द्वारा चलाया जाता है सिच्छा का टेकनिकल ग्यान इनके छेहरे पे मुस्कान ला रही है सभी के पास आज आत्मे निर्वर होनी का समय आ चुका है जैसा कि यह तस्वीर देखिए कई बच्चियां हैं कई बच्चे हैं जो खास करके टेक्निकल ग्यान प्राप्त करके आज वर्क कर रहे हैं अपने होम यानि गाउं के अगल बगल संस्थानों में जैसा कि यह तस्वीर है जिसमें लोगों को खास करके बच्चे और बच्चियों को सर्टिफिकेट प्राप्त हुई है जिसे लेकर अब कहीं भी जाए तो उसे जॉब मिल जाएगे फिलहाल यही कमपनी के द्वारा जॉब ब्लेस्मेंट भी की गई है इन लोगों को 10-12 रुपे तक की पेमेंट फिलहाल दी जाती है यह शांतनु शर है जिन्हें फुरुसकार देकर या तो कहें 800 रुपे उन्हें स्वागत किया जा रहा है वैसे विहार में दिल्ली से आये है झाल